दोस्तों एक बार फिट से वेलकम है आपका Fantasy Expert News के Official YouTube चैनल पर इस वीडियो में हम लोग CSK और GT के बीच में जो मैच है उसको हम लोग कवर करने जा रहे हैं यहाँ पर इस मैच की प्रिवियू स्टार्ट करने से पहले मेरी कुछ observation इस मैच को लेकर क्या है मैं आपको बता देता हूँ देखो मैं यह सोच रहा हूँ इस मैच को लेकर क्योंकि दोनों ही टीम्स के पास में अच्छी बॉलिंग लाइनप से और बैटिंग यूनिट भी ठीक ठाक है तो मैं यह सोच रहा हूँ कि यह स्कोर जो यहां पर बनेगा वो 160 से 170 के बीच में स्कोर यहां पर बनना चाहिए ठीक है उसमें क्या हो सकता है कि वह या एक से दो बैटर के बीच में ही 50 आएगा या तो एक ही 50 आएगा दोनों ही इनिंग्स में या मैक्स टू मैक्स दो 50 तो बैटर है ठीक है प्लस यह मैंने देखा है जब भी यह दोनों साइट्स के लिए CS के हो चाहिए वो गुजराट टाइटन्स हो कब-कब खेली है यह लास्ट इयर फाइनल में खेली है उससे पहले क्वालीफायर में आपको खेलती विदिगी है तो क्या देखा मैंने वहा इस केप्टन आप किसको कर सकते हैं क्योंकि यहां पर हम एक्सपेक कर रहेंगी एक ही 50 आएगा या मैक्स टू मैक्स दो 50 आएगा तो हमें डिपेंड रहना पड़ेगा किसके उपर यहां उपर देखिए ओल्ड राउंडर के उपर तो ओल्ड राउंडर कीने अपने वोडियो में देखेंगे कैसे हमारे कॉंबिनेशन बनेंगे वह भी मैं आपको बदाने वाला हूं फिलाल केने में बात कर लेता हूं अगर आप लोग इन्हें टेलीग्राम चैनल नहीं जोइन किया तो आप लोग जोइन कर सकते हैं क्योंकि यहां पर मैं आपको रेगुलर स्पार्टन 72 है आप लोग देख सकते हैं यह हमारा टीम दहाता कल के मैच का तो होफुली आप लोगों ने भी अच्छा खासा अमोंट इस मैच में विन किया होगा बाकि ग्रैंड लिक्स की टीम भी मैंने आपको प्रोवाइड की ही ती यहां पर आप लोग जाएंगे तो म ग्रैंड लिक की टीम ही बना पाया था आपके लिए लेकिन कोशिश करूँगा इस में टेन के आसपास आपको ग्रैंड लिक्स की टीम दो जिससे आप लोग रैंकिंग लगा पाएं काफी लोगों अच्छे वीनिंग्स भी किये इसक्रीन शोर्ट भी शेर किये मैं आपको स्कूर भी शेर करूंगा टेलीग्राम पर फिला लंब लोग इस मैच के बारे में थोड़ा सा डिस्केशन कर लेते हैं तो जो पिछ जो चीजें होनी थी वो मैंने आपको बता दिया कि इसके राउंड इसकोर बनेगा तो हमें यह सोच नहीं नहीं है कि बढ़िए क्या यह भी ज्यान रखना चाहिए भई आप 5 का कॉंबिनेशन रहता है ज्यादा तर प्लेंग 11 के अंदर जिसमें 3 तो आपको 5 बोलर्स मिलते हैं प्लस 2 इस्पीनर्स मिलते हैं तो इस्पीनर्स का हो नहीं है कम विकेट्स यहां पर तो यह नहीं है कि इस्पीनर्स को बहुत ज लो होती जाएगी फिर आपको प्रोप पर डिपेंडेंसी रहनी पड़ेगी फैंडेजी टीम में बोलर्स पर यह बाकि टीम नहीं होचा आप लोग देख सकते हैं यह तो टीम क्या कर सकती डैर्यल मिचल के प्लेज़ पर यहां से मौई नली को ला सकती है ठीक है यह चेंज करके फिर यह चेंज करेगी तो टीम क्या करेगी महेश ठीक्षना के प्लेस पर क्या कर सकती है फिर सीधा इनके जो इस्पेशल बॉलर है मतिशा पातिराना उनको टीम इंक्लूड कर सकती है ठीक है यह चेंज़ेस टीम कर सकती है बाकी मुझे नहीं लगता कोई चेंज़ेस यहाँ पर होने चाहिए अगर वो भी नहीं करती है तो टीम यह कर सकती है कि वह डैरेल मिचल को अनाउंस ही नहीं करें प्लेइंग 11 में और तीन Overseas के साथ में ही यहाँ पर खेले और Overseas में क्या करें जो substitute players है उसमें Overseas players जो है वो अनाउंस कर सकती है Overseas play यह strategy यूज करनी चाहिए चैनाई सुपर किंग्स के लिए अब इसमें सबसे में चीज आपको ध्यान क्या रखना है कि डेथ के बोलर कौन है वह यहाँ इस पर जो अच्छे से variation डालते हैं उनके लिए wickets यहाँ पर मिलते हैं इस मेंच में मुझे लग रहा है जिसकी पिटाई होगी वह यहाँ पर wicket लेके जाएगा वो है तुशादेश पंडे यह मेरे बहुत अच्छे और मेगा कॉन्टेस्ट के बहुत अच्छे selection बन रहे हैं मैं इनको pick करूँगा इनका selection percent 30% से 40% के round ही रहेगा तो हम सीधे बीट करेंगे अपोनेंट्स को फिलाल के लिए तुशादेश पंडे और दीपक चाहर यह मेरे key player बन रहे हैं हो सकता है मैं तीन बोलर के साथ में भी चला जाओ CSK के गुजाज टाइटन्स की तरब से कोई changes तो होना नहीं चाहिए आपकी player मुझे ने जरह यहां से आ रहे हैं कि देखो मोई शर्मा तो ही है हमेशा परफॉर्म करते हैं अगेंस दसी एस के और लास्ट यह तो विकेट्स भी काफी निकाले थे इन्होंने फिर यहां से एक player यह होगए रिदिमन साह क्योंकि धोनी काफी नीचे आएंगे अजमतुल्ला ओमर जाए क्योंकि इनके पास में variation है और ज़्यादा pace नहीं है सबसे मेंची ज़्यादा pace नहीं है और यह विकेट्ट तो यही मांगती है कि आप बहुत ज़्यादा यहां से रशित खान की तो यह चाल प्लेयर तो हमाई टीम के डिफोल्ट है अब फाइनल प्लेयर का selection जो मेरा रहेगा वो रहेगा इन तीनों के अंदर शुबमन गील साइस उदर्शन और स्पैंसर जॉनसन के बीच में ठीक है अब यह कैसे होगा यहां के टीम बना के मैं बताऊंगा हेट विड में अगर आप लोग बिलीव करते हैं नंबर्स पे तो आप लोग यह देखी सकते हैं केन वीलेमस और केन मामा को मुका नहीं दिया पहले विच में डेविड मिलर ने 36 के अवरे से स्कोर किया लेकिन 16 इनिंग इनों ने लिया 16 मैसे प्ले किया है तो एक एक विकेट तो पावर प्ले में गीरी जाता है मैं उम्मीद करूंगा आपको कि आपको नेक्स्ट वीडियो से पावर प्ले एनलेसिस भी देऊं जिससे आप लोग प्लेयर ड्रॉप कर सकें फिलाल के यह ज्यान रखेगा यह सेकंड इनिंग के अंदर क्या होता है एक बिकर तो पावर पे में गीरी जाता था उपनर पर से अपके सामने आप लोग लोग इसकी शोड ले सकते हैं ज्यादा बैटर होगा टेबंडेट रहीं कि तो रुतुराज गायकवर्ड को बहुत जादा परिशानी नहीं हो हुए इस menu पे इन्होंने बहुत अच्छा खेला है और average भी काफी इनका maintain रहता है यहाँ पर और captaincy भी कर रहे हैं तो मेरी team के default choice यह बनने वाले हैं इनको मैं रखने वाला हूँ place to avoid में मैं रखने वाला हूँ एजिंग के राने को अपनी team से मैं avoid करूँगा मैं यहाँ से डैर्यल मिचल को pick करूँगा शियों दूबे ऐजा impact player आएंगे तो मैं इनको थोड़ा नहीं रखूँगा अपनी fantasy team से यानि drop ही करने वाला हूँ तो मिचल और यहाँ से रुदुराज गायकवार दो player है मेरी team में third choice में मैं रहेंगे अगर मौईनाली खेल रहे हैं तिक्षना को यानि drop करके तो फिर यहाँ पर मौईनाली को prefer करेंगे और रविंद जड़े जाए यह दोनों अगर मौईनाली खेले तो फिर हम लोग रख लेंगे तो यह दो प्लेयर हमरे यहां से बन गए फिर यहां से रचीन रविंदा मौईनाली रचीन रविंदा हम पिक करेंगे और अजमतुल्ला उमरते को एक बार आउट किया है कि रचीन रविंदा ने को आउट किया है कि इसमें ओडियाई फॉर्मेट में वन्डे इंटरनेशनल के अंदर आउट किया यहां से थोड़ा से कॉलर में चेंज कर लूँग इस पर ध्यान रखेगा और मतीशा पाती रणा यह दो बोलर हमारी टीम के मस्ट पिक प्लेयर बनेंगे अगर खेलते हैं तो दीपक चार तो खेलेंगे तो इनको तो रख नहीं है और यहां से मतीशा पाती रणा क्योंकि शुरुआत के पाउल प्ले फेस के अंदर अगर ट इस प्लेयर आप लोग पिक कर लिजिए शुमन गिल पर आप एस प्लेयर पिक करें सीवी सीन ना दें ठीक है यह मेरी प्रेडिक्शन यह दियान रखेगा कुजात के बैटर्स में अजमतुल्ला उमर जाई और साइस उदरशन कैसा के रहा साइस उदरशन इस गेट पर खेल जलती हैं तो हम लोग कैन वीलेमसन को प्रिफर करेंगे बागी डेविड मिलर में आप भी अवोइड करने वाला हूं वेजे शंकार त्यवेट यह दोनों ही अवोइड करूंगा क्याप्टन वाइस क्याप्टन कौन होंगे देखो मिया आप तो मैं आपको सीरियल सीक्वें हो बेट स्कारा हो तब इनको अप्लोग कीजेगा यह भी इनको भीकप करना है कायकोड को सीस के बैट स्कारा हो तो आप लोग कर सकते हैं और राशित खान को आप लोग कर सकते हैं जब GT bet first कर रहा हूं ठीक है ये ध्यान रखेगा आप लोग CVC किस condition में किसको करना है पागे teams बनाते वक्त मैं आपको बताऊंगा अगर आप लोग थोड़ा सेफ के थोड़ा सा risk लेना पसंद करते हैं तो अज में तो लाउमर जाई क्या है भईया variation इनक के लिए भी वाक्शी दीपक चहर और गिल मैं भी भी सेफ में नहीं रखूंगा सुमन घिल को क्योंकि सामने है दीपक चहर और ये इनको परिशान करेंगे ही करेंगे जैसे सिराज परिशान किया था बैरिश्टो को वेसे ये भी इनको परिशान करेंगे इसलिए थोड़ा सा हाई रिस्क में मैंने रखा है जो लोग रिस्क ले सकते हैं वो खेलेंगे इनके साथ में फिलाल आप मैं चलता हूं अपनी टीम्स की तरफ कैसे आपको बिल्ड करनी है वैसे ध्या आपको कॉंटेस दिख जाएगा पावल प्ले से यहां से इंडिकेट किया हुआ रहेगा पावल प्ले 2x पावल प्ले इसका मीन क्या है आपको क्या रहेगा टीम तो सेम आपका बनेगा लेकिन इसमें इस तरीके से मैं आपको करके ही बता देता हूं कैसे बनेगा जैसे यह से साही सुदर्जे ठीक है यह हमारी टीम के प्लेयर है इन्हें हम लोग पिक करें ही वाले हैं बात करते हैं रविंद्र जडिजा रचिन रविंद्रा अजमतुल्ला ओमरजी फिर यहां से अगर सैंटनेर मौईन अली में से कोई एक खेलता है तो उनको आप लोग प्रिफर कर सकते हैं रशित खान दीपक्चर और मौई शर्मा यह मेरी टीम के मस्ट पार्ट रहेंगे इनको में ट्रॉप नहीं करने वाला हूं और शादुल ठाकूर अगर खेलते हैं तो फिर रखना पड़ जाएगा उनको भी तो कॉंबिनेशन फिर अलग ही बनेगा खेलते हैं तो वैसे चांसे सकम लग रहे हैं तो यह मेरा कुछ टीम दिख रहा है इस तरीके से जिसमें सीवी सी के अंदर मैं आपको उप्शन बताई चुका हूँ अगर आप लोग सेफ खेलेंगे तो कैप्टन के लिए बैस्ट ऑप्शन है रवीन जड़ेजा वाइस कैप्टन आपके राशित खान जिसमें यहां पर हैं यहां से दीपक चाहर तो इन पर रिस्क ले सकते हैं और इसके बाद में चोईस हैं वी सी के लिए रितुराज गाएकवर ठीक है यह मेरी टीम फिलाल के लिए बन रही है मैं इस टीम पर ज्यादा रिलाई करने वाला हूँ अब पावल प अब अभी फिर टीब करीया और चैनेल यहां राघ्री तो कोंसी लेन चाय रहे हैं तो इसे प्याल्यों के लिए बाड़ों के आपको कई आ ज्यादा मिलते हैं और एडवांटेज भी ज्यादा रहता है तो बोलर्स को एडवांटेज रहता है इस कंडिशन में और बेटर्स भी फिनिशर में ज्यादा नौक मानने के चकर में यानी स्कोर करने के चकर में अच्छा कर देते हैं ठीक है तो 16-20 वाला सबसे बैस्ट सक्ष दिया यह मेरे selection हो गए अब यहां से यह क्या है यार तो मैंने वहाँ नीचे apply का option था जहां से मैंने apply कर दिया है तो यह मेरे team बन रहा है देखो मैंने आपको बताई दिया है कि captain जड़े जा है और wise captain हमारे अमर जाई है तो यह मेरी team यहां पर बनकर ready है अब आपको और भी team की जुरूत पड़ेगी मुझे पता है क्योंकि वीडियो जाता लेंती होता है तो आप लोग मेरे telegram चैनल पर जुड़ सकते हैं जिसका यूजर नेम आप लोग fantasy expert new सर्च करके जुड़ जाएगा या फिर वीडियो की description में लिंक है या फिर आपको यहां पर स्क्रीन पर ही यूजर नेम शो हो रहा होगा आप लोग सर्च करके जुड़ जाएगा ठीक है यह मेरा यूजर यह आप लोग देख सकते हैं यह